यहाँ पर जो कंपाउंड दिया हुआ है जिसका नाम है Chromium peroxide या Chromium ऑक्साइड पेरोक्साइड, इस कंपाउंड में हमें Chromium की oxidation state बतानी है कि क्या होगी। अब आप सोचिए जरा, मैं आपको पांच सेकंड का समय देती हूँ और उसके बारे में बताइए कि इसकी oxidation state क्या होगी, और अगर आप नहीं बताते हो तो मैं बताने जा रही हूँ कि इसकी oxidation state क्या होगी। तो ये जो कंपाउंड है इसकी oxidation state होती है प्लस सिक्स। प्लस सिक्स क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पर दो परऑक्सो लिगेंड है, यानी कि इनका minus one minus one charge होगा, और एक ऑक्सो लिगेंड है जिसकी वजह से यहाँ पर माइनस टू होगा। तो टोटल जब चार्ज देखेंगे तो एक्स की वैल्यू आएगी Chromium के लिए प्लस सिक्स, यानी जो Chromium है यहाँ पर उसकी oxidation state क्या हो जाती है, प्लस सिक्स हो जाती है। आई होप इसका आंसर क्लियर होगा।